Hello everyone and welcome back in a new video of science tutorial. तो हम जो है Page no. 10 chapter number first में पहुँच गए पहुँच चुके थे और हम क्वेश्चंस जो है उनका सॉल्यूशन कर रहे थे। फर्स्ट क्वेश्चन था why does a desert cooler better on hot dry day. इसका आंसर मैंने कल आपको दे दिया था कि कूलर जो होता है, डेजर्ट कूलर जो होता है, उसकी जो वॉल्स होती हैं चारों तरफ, उस पर वाटर लगातार स्प्रिंकल करते रहते हैं, तो सराउंडिंग से जो एनर्जी है वो एब्जॉर्ब करता है और वाटर ठंडा हो जाता है और फिर वो जो एयर है उसको फैन जो होता है वो पुश कर देता है आगे। How does the water kept in earthen pot. और दूसरा क्वेश्चन हमने लिया था कि जो मटका होता है उसमें पानी ठंडा कैसे होता है। तो मैंने आपको बताया था कि पोट जो होता है उसकी सरफेस जो होती है पोट की, ओके, वहाँ पोर्स होते हैं, छेद होते हैं, तो उससे पानी इवेपोरेट होता है, आसपास की एनर्जी एब्जॉर्ब करके वाटर कूल हो जाता है। आंसर अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए गए हैं। नाउ द थर्ड क्वेश्चन जिसको आज हम सोल्व करेंगे, why does our palm feel cold when we put some acetone और पेट्रोल और परफ्यूम ऑन इट। ध्यान से समझिएगा बात को। ये बोल रहा है कि एसीटोन, एसीटोन जान गए होंगे आप, थिनर या फिर नेल पॉलिश रिमूवर जिसके बारे में बताया था, या पेट्रोल, और या फिर ये बात कर रहा है परफ्यूम का। अगर इनको, इन तीनों में से किसी भी मटेरियल को अगर हम अपनी हथेली के ऊपर रखते हैं तो हमें कूल, हमें ठंडा फील कैसे होता है। ओके, तो देखिए एसीटोन, पेट्रोल और perfume evaporate when they come into contact with air. क्या कहना चाह रहा है स्टेटमेंट में? एसीटोन, पेट्रोल और परफ्यूम जो होते हैं, जब उनको हम हथेली पे रखते हैं या वो जब भी हवा के कांटेक्ट में आते हैं, हथेली पे रखेंगे तो हवा के कांटेक्ट में आएंगे, तो वो क्या हो जाते हैं, इवेपोरेट हो जाते हैं। इवेपोरेट मतलब वेपराइज हो जाते हैं, वेपर बन के चले जाते हैं। तो फिर क्या होगा, the evaporation causes causes surrounding air, surrounding energy absorb by our palms and we feel cool. Okay, देखिए एक्सपेरिमेंट व्यू से मान लीजिए ये पाम है अपना, हथेली है, ओके, इस पे हम यहाँ पे पेट्रोल एसीटोन अगर डालेंगे तो ये क्या होते हैं, ये बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होते हैं, तो ये तुरंत इवेपोरेट हो जाएंगे। ये इवेपोरेट होकर कहाँ जाएंगे, ऊपर जाएंगे। तो क्या हुआ, एनर्जी का लॉस हुआ। इस लिक्विड में से, एसीटोन में से, पेट्रोल से, परफ्यूम से एनर्जी का क्या हुआ, लॉस हुआ। तो सराउंडिंग से एनर्जी को एब्जॉर्ब किया जाएगा, सराउंडिंग से एनर्जी जो है उसको एब्जॉर्ब किया जाएगा। ओके, तो इस वजह से हमें क्या फील होता है, हमें कूल फील होता है। हमने एग्जाम्पल पढ़े थे इवेपोरेशन कॉजेज कूलिंग, तो ये उसी का एक एग्जाम्पल है। अभी आप समझ गए होंगे इस बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, Why are we able to sip hot tea or milk faster from a saucer rather than a cup? देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है। ये बोल रहा है कि कप में से आप चाय पीते हैं, ओके, एक गर्म चाय पीते हैं तो समय लगता है, ओके, आपको ठंडा करना पड़ता है, सिप में टाइम लेना पड़ता है, ओके। लेकिन एक सोसर में, सोसर जान गए होंगे, वो प्लेट, चाय वाली प्लेट, तस्तरी, जिसके अंदर चाय डालकर कप के साथ, आ, कप की चाय उसके अंदर डालकर पी जाती है, वो सोसर जो होता है उसमें टाइम कम लगता है। तो क्यों? देखिए पहले जनरली समझ लेते हैं इसको। ये सोसर है, ये वो प्लेट है, इसमें चाय डालेंगे और एक तरफ हमारे पास कप है, ओके। अब देखिए कप का सरफेस एरिया इतना है और सोसर जो प्लेट है उसका, अ, जो सरफेस एरिया इतना है। जिसका सरफेस एरिया ज़्यादा होगा इवेपोरेशन उतना ही ज़्यादा होगा, इसमें इवेपोरेशन ज़्यादा होगा, जो प्लेट है उससे इवेपोरेशन ज़्यादा होगा। इवेपोरेशन मतलब वाटर वेपराइज, वेपर होकर ऊपर जाएगा, तो लॉस ऑफ एनर्जी हो गया यहाँ पे। अब क्या करेगा इस ये प्लेट जो है, लिक्विड जो है वो क्या करेगा, सराउंडिंग एनर्जी, मतलब ये जो टी है, चाय है, सराउंडिंग एनर्जी को क्या करेगी, एब्जॉर्ब करेगी to fulfilment the loss of energy, then it becomes cool. तो ये क्या हो जाती है, थोड़ा जल्दी ठंडा हो जाती है, तो हम इसको आसानी से पी सकते हैं, जबकि कप में ऐसा नहीं होता because of surface area. तो आंसर क्या होगा, टी इन ए सोशर, ये फोर्थ है अपना, Tea in a saucer has larger surface area Larger surface area as compare to या then a cup. Cup से अगर कंपेयर करें तो सॉसर जो है, प्लेट जो उसका सरफेस एरिया क्या है, बहुत ज़्यादा है। Okay, the rate of evaporation is faster with increased in surface area. तो जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा इवेपोरेशन उतना ही ज़्यादा होगा। इवेपोरेशन इतना ज़्यादा होगा तो सराउंडिंग एयर या सराउंडिंग एनर्जी को उतना ज़्यादा एब्जॉर्ब किया जाएगा। ओके, तो इसकी वजह से क्या होता है, the cooling of tea in saucer take place sooner than in a cup. तो सॉसर के अंदर जो चाय है वो जल्दी ठंडी हो जाएगी। ओके, जो सॉसर है उसके अंदर चाय जल्दी ठंडी हो जाएगी as compare to cup. Okay, hence we are able to sip hot tea और milk faster from a saucer rather than a cup. तो इस वजह से, क्योंकि उसमें जल्दी ठंडी हो गई, तो इस वजह से जो है हम उसमें जल्दी चाय को पी सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। What type of clothes we should wear in summer. Summer में हमको कैसा क्लोथ्स जो है उनको पहनना चाहिए, तो ये आपको बताया था मैंने। कॉटन क्लोथ्स आर सूटेबल और preferable for summer season because they absorb sweat, क्योंकि वो क्या करते हैं, पसीने को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ओके, इवेपोरेशन हो जाएगा उसका फास्टली फिर। तो हमें ये फिफ्थ का क्वेश्चन का आंसर है, we should wear light coloured cotton clothes, okay, दिखाई दे रहा होगा, इन समर। तो हमको हल्के रंग के कॉटन के कपड़े जो है वो समर सीजन के अंदर पहनने चाहिए। लाइट कलर क्या करेगा, तो light colour because it reflects heat. Light colour होगा तो वो लाइट को क्या करेगा, रिफ्लेक्ट करेगा। रिफ्लेक्ट मतलब लाइट उससे टकराएगी और वापस चली जाएगी। लेकिन अगर डार्क कलर होगा तो वो क्या कर लेगी, एब्जॉर्ब कर लेगी लाइट को। तो एब्जॉर्ब कर लेगी तो बर्निंग सेंसेशन फील होगा। ओके, तो कॉटन क्यों अच्छा है, देखिए cotton clothes because, because it has pores in it. पहली बात तो इसके अंदर पोर्स हैं विच एब्जॉर्ब, और ये पोर्स क्या करते हैं, स्वेट को, पसीने को क्या कर लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं, and allows the sweat to evaporate, और पसीने को फिर इवेपोरेट होने देते हैं। Okay, faster thereby giving cooling effect. तो कॉटन क्लोथ्स जो होंगे वो क्या करेंगे, वो स्वेट को एब्जॉर्ब कर लेंगे, पसीने को एब्जॉर्ब कर लेंगे, और फिर पसीने, पसीना जो है, स्वेट जो है वो क्या होगा, इवेपोरेट हो जाएगा। इवेपोरेट हो जाएगा तो सराउंडिंग एनर्जी जो है उसको एब्जॉर्ब किया जाएगा। ओके, और हमें क्या है, ठंडक महसूस रहेगी। तो समर सीजन में इसलिए जो है cotton clothes are more preferable than any other type of fibres. तो समझ गए होंगे आप इस कॉन्सेप्ट को। इसी के साथ अपना कॉन्सेप्ट जो है वो कंप्लीट हो जाता है। ओके, चैप्टर फर्स्ट जो है वो कंप्लीट हो जाता है। कुछ नई बातें जो इस चैप्टर में दे रखी हैं उनके बारे में जानेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। उससे पहले एक बार क्विकली आपको बता दिया जाए हमने किसके, आ, क्या पढ़ा था। तो हमने स्टार्ट किया था मैटर, मैटर क्या है उसके बारे में। फिर अपने पढ़ा स्टेट ऑफ मैटर, मैटर जो है उसकी different state, solid, liquid and, uh, gases के बारे में। फिर नेक्स्ट अपन ने पढ़ा Conversion of state of matter, कि मैटर जो है उसकी स्टेट कैसे कन्वर्ट होती हैं एक दूसरे में, कैसे उनका कन्वर्ज कन्वर्जन होता है बाय प्रेशर और बाय टेम्परेचर, कैसे टेम्परेचर प्रोवाइड करके हम चेंज कर सकते हैं। ओके, और कैसे जो है प्रेशर एग्जर्ट करके जो है स्टेट जो है वो बदली जा सकती है, स्टेट जो है उसमें कन्वर्जन किया जा सकता है। फिर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जो अपन ने पढ़ा वो हमने पढ़ा लेटेंट हीट के बारे में। ओके, किसके बारे में? लेटेंट हीट। लेटेंट हीट जिसको क्या बोल सकते हैं? हिडन हीट। ओके, तो इसके बारे में पढ़ा अपन ने। तो लेटेंट हीट वाला कॉन्सेप्ट क्या था, देखिए जैसे इसमें हमने जो है आइस क्यूब्स लिए, बर्फ़ यूज करी और इसको हम क्या करते हैं, गर्म करते हैं। तो जब इसमें बर्फ़ थी तब हमने टेम्परेचर नोट किया, टेम्परेचर कितना था, ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड। और जब ये पूरा बर्फ़ जो है पिघल कर पानी बन गया तब भी टेम्परेचर कितना था, ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड। तो क्वेश्चन ये था कि ये हीट गई कहाँ? तो ये हीट जो है, जो हमने इसको एनर्जी प्रोवाइड करी वो एनर्जी किस में चली गई, जो सॉलिड के मतलब बर्फ़ के जो पार्टिकल्स थे उनके बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स था उस अट्रैक्शन फोर्स को तोड़ने में चली गई। ओके, तो ये हीट जो है वो लेटेंट रह जाती है, छिपी हुई रह जाती है, जिसको क्या बोलते हैं, लेटेंट हीट या हिडन हीट। ओके, तो फिर अपन ने जो है डिग्री सेंटीग्रेड और केल्विन के बारे में पढ़ा। केल्विन और डिग्री सेंटीग्रेड जो है उनका कन्वर्जन कैसे किया जा सकता है उसके बारे में पढ़ा। ओके, फिर आ, अपना कॉन्सेप्ट आया इवेपोरेशन का। किसके बारे में? इवेपोरेशन के बारे में। तो हमने जाना कि वाटर जो होता है वो कैसे इवेपोरेट होता है। ओके, और इवेपोरेशन की वजह से कूलिंग कैसे होती है और उससे रिलेटेड बहुत सारे एग्जाम्पल जो है हमने पढ़े। तो इस तरह से ये चैप्टर जो है हमारा चैप्टर फर्स्ट जो है वो कंप्लीट होता है। कल जो है आपको आ, ये जो डिफरेंट स्टेट्स हैं उनके बारे में जो है अवगत करवाया जाएगा, उनके बारे में जो है आपको बताया जाएगा। जैसे मोस्टली मैटर जो है उसकी तीन स्टेट होती हैं, solid, liquid and gas, but there are two state, उसके अलावा भी दो स्टेट्स और हैं, और वो स्टेट्स कौन सी हैं, plasma and Bose Einstein condensate. तो इनके बारे में जानेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। ये स्टेट कहाँ है, कहाँ मिलती है हमें, कहाँ पर इनको क्रिएट किया जाता है, इन सब की डिटेलिंग करेंगे नेक्स्ट में। क्वेश्चंस नोट करवा दिए गए हैं, उनको आप अपनी नोटबुक में नोट करते रहिएगा, नोट्स बनाते रहिएगा। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.